नमस्कार दोस्तो, मैं हर्शवर्दन, फिर से आपका स्वागत कर रहा हूँ, आज मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ, फार्म ट्रैक का नया 45 सुपर स्मार्ट, आलू में हिट, बाकी में सुपर फिट, क्योंकि ये ट्रेक्टर आता है पूरा 50 HP में, जो वेरियंट में आप अजल की कपत सब से कम और मेंटेनन्स ना के बराबर, एवियल इंजिन के साद़ आता है माइको बॉश का इंलाइन पम्प, इंलाइन पम्प को मेंटेनन्स फ्री रखने के लिए आता है वाटर सपरेटर, इंजिन की कूलिंग सिस्टम को मेंटेन करने Windows कारो वाला कूलिंग सिस्टम recovery bottle प्रदान करते हैं और आप सोच रहे होंगे ये काला वाला box क्या है इसके अंदर आता है balance type power steering इसको maintenance फ्री करने के लिए हमने separate oil tank दिया है power steering के लिए 2 liter तेल इसी का इस्तमाल करेगा ताकि power steering का जो wheel cylinder है वो सालो साल maintenance फ्री रहे इसमें मिलता है आपको 3 cylinder का avial technology वाला दमदार engine जो diesel की कपद सबसे कम ले और ज्यादा ताकत प्रदान करे maintenance ना के बराबर यही नहीं दोस्तो सर्विस अंत्राल भी आप जाना चाहोगे पूरे 500 गंटे सर्विस अंत्राल इसके अंदर आपको filtration system मिलता है साती साथ fully liquid sealed engine आता है इसमें आपको प्राप्त होता है ब बात करें तो यह पूरा ही कास्ट आयन से बना हुआ है पूरा 110 किलो का है ट्रेक्टर को balance करने में बहुत मददकार होता है अगर आप row cropping आलू की खेती कपास की कहती करते हैं तो front axle आप जैसे चाहिए मेड के हिसाब से adjust कर सकते हो इस ट्रेक्टर में आपको प्राप्त होता है dual clutch माने जब मैं आदा clutch दबाता हो तो ट्रेक्टर अगर खेत में चल रहा है तो रुख जाएगा PTO चलता रहेगा पूरा ही clutch दबाता हो तो PTO भी रुख जाता है एक ही pedal में दो operation dual clutch प्रदान करते हम साथ में gearbox के अगर बात करें तो इसके अंदर आपको प्राप्त होता है 8 plus 2 माने 8 आगे जाने का दो पीछे जाने का gearbox टेक्नोलजी है constant mesh और PTO की अगर बात करें तो हमने यहाँ PTO selection lever प्रदान किये हैं आगे की तरफ इसको करते हो तो 540 चकर अपको PTO में प्राप्त होते हैं पीछे की तरफ अगर करते हो पूरा तो MR PTO में engage हो जाता है माने अलग अलग गेर स्पीड में अलग-अलग स्पीड प्राप्त होते हैं अगर आपने reverse गेर डाल दिया तो reverse भी गुंगता है अगर आप ट्रेशर या रीपिंग चला रहे हो कुछ फस गया तो reverse गेर डाल दो और इसको पीछे engage कर दो MR PTO में तो फसी उचीज आसानी से बाहर निकल और अलग-अलग स्पीड आपको अलग-अलग उपकरण में बहुत मददकार होता है सेफटी की अगर बात करें इस ट्रेक्टर में तो हमने यहां ट्रांस्पोर्ट लॉक प्रदान किया है ताकि घर से खेट खेट से गर उपकरण को ऊपर उठाके चल रहे हो तो वहीं पर इसको लॉक कर सकते हो ताकि चलते होए ट्रेक्टर से किसी ने लीवर डाउन कर दिया तो उपकरण नीचे ना गिरे यहीं नहीं अगर बच्चे खेलते खेलते आके चावी गुमा दे तो ट्रेक्टर चालू ना हो तो इसके अंदर हमने सेफटी न्यूटरल स्विच दिया ह जब तक आप हाईलो गेर को नीटरल नहीं करोगे ट्रेक्टर चालू नहीं होगा साती साथ हमने डीजल टंकी का भी एक चोटा सा लॉक दिया हुआ है इस ट्रेक्टर में आपको दो लीवर वाल है ड्रोलिक प्रदान होता है साथ में चोटा सा स्पूल वाल लीवर या ऑक् प्रेसरी रंग का लीवर के बारे में इसका नाम है ड्राफ लीवर और इसके अंदर ADDC सेंसिंग प्रदान होता है उपकरण जैसे MB प्लो कल्टिवेटर गहराय में जो काम करते हैं जिनको सेंसिंग की जरूत है तो आप ये लीवर का इस्तमाल कर सकते हो बगल में जो फेंड लेवलर या सीड ड्रिल आप आसानी से छला सकते हो हां दोस्तो इन दोनों लिवर को आप mix mode में भी चला सकते हो फाइदा मिलता है ते ते ली जमीन यह नमी जहां ज्यादा होता है इसी के साथ जो तीसरा लिवर जो है auxiliary लिवर इसका इसमल आप करोगे tipping ट्रॉली को उठाने और गिराने में पीछी की तरफ आप देखोगे तो बहुत stylish fender हम प्रदान करते हैं जाड़ा sheet metal के साथ दिखने में भी stylish और reliable भी साथ में इसकी पीछे tire की बात करें तो बड़ा 1498 का बड़ा tire हमने दिया हुआ है ताकि ज्यादा load की काम करने में सक्षम हो साथ में आप देख सकते हो rim stiffener जो काला रंग का हमने दिया हुआ है ये आपके rim को सालो साल maintenance free long life रखेगा इस ट्रेक्टर की अगर back end की बात करें तो heavy duty crown wheel pinion के साथ हमने single reduction प्रदान कि ये हैं साथ में robust square type axle दिया है ताकि ज्यादा जटके और load सेने में सक्षम रहे साथ में OIB brake तेल में डूबे brake प्रदान कर रहे है वो भी Korean disc के साथ ताकि सालो साल maintenance free रहे अब पीछे देख सकते हो पूरा flat back end दिया है छोटी trolley माध्यम trolley बड़ी trolley जरुत अनुसार आप hitting आ बात करें तो इसके अंदर हमने टॉपलिंग माउंट करने के लिए दो होल दिये हैं उपर वाला होल आपको soft soil में कारगर रहेगा नीचे वाला होल आपके hard soil में कारगर रहेगा इसका मतलब जैसे आपके मिट्टी है उस प्रकार से ट्रेक्टर मिट्टी को सेंस करके जुता इसके अंदर हम प्रदान करते हैं QRC कपलर जैसे कि मैंने आगे बताया था auxiliary lever जब भी आप operate करोगे यहाँ पर आपको hydraulic pressure प्राप्त होता है तो tipping trolley का जो होस रहता है वो जटपट लगाए जटपट आप निकाल सकते हो बिना कोई जूडी या spanner के ये ट्रेक्टर आपको प् आपके सामने आज मैंने पेश किया farm track का नया 45 super smart यही नहीं इस ट्रेक्टर में एक खास चीज भी है वो है 24 bar 7 gear direct मतलब 24 गंटे कभी भी आप एक बटन दबाके company के साथ direct connect कर सकते हो और कोई भी तकनी की जानकारी, service booking या नए ट्रेक्टर की जानकारी भी ले सकते हो तो देर किस पात की खुड ट्रेक्टर को चलाएं और सारी इसकी खुबियां खुड जाने धन्यवाद